ये देखिए आप ट्राइकोस्कोपी के अंदर भी जो आपको रेड स्पॉट्स दिख रहे हैं ये स्कार के हैं, स्कार बना हुआ है और ये सारी जगह पर हेयर फॉलिकल डैमेज होने शुरू हो गए हैं। दोस्तों जो आप ये पैच देख रहे हो ये scarring alopecia का पैच है। ये बहुत सारे कारणों से होता है। Scarring के अंदर खास बात ये होती है कि यहाँ पे स्कार बनना शुरू हो जाता है। स्कार का अर्थ ये होता है कि फोलिकल डैमेज होने शुरू हो जाते हैं, यानी कि बाल की जो रूट है वो ख़त्म होनी शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से जो बालों का लाइफ साइकिल है एनाजन, टेलोजन, कैटेजन, वो बनना बंद हो जाता है। और जब ये बंद हो जाता है तो बाल परमानेंटली डैमेज हो जाते हैं। तो इसे हम scarring alopecia बोलते हैं। इसके बहुत सारे कारण होते हैं। सबसे जो मुख्य कारण है वो होता है एलपीपी, lichen planopilaris. इसके अंदर Autoimmune डिसऑर्डर की वजह से शरीर की इम्यूनिटी रिवर्स काम करती है और बालों की जड़ों को ख़त्म करने का काम करती है और scarring alopecia हो जाता है। इसके अलावा सेंट्रल सेंट्रीफ्यूगल cicatricial alopecia होता है, जो आमतौर पे अफ्रीकन महिलाओं में होता है। या तो वो जो बालों के अंदर अलग-अलग ब्रेडिंग करती है उसकी वजह से हो सकता है, या इसके लिए जेनेटिक इन्वॉल्वमेंट भी हो सकती है। दोस्तों मेनोपॉजल वीमेन के अंदर फ्रंटल फाइब्रोसिंग alopecia होता है, जिसमें हेयर लाइन रिसीड हो जाती है और फ्रंट से हेयर लाइन पीछे चली जाती है और बाल कम होने शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा डिसेक्टिंग सेल्यूलाइटिस होती है scalp की, जिसके अंदर नोड्यूल बन जाते हैं, यह हाईली पेनफुल होती है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है और दर्द के साथ साथ redness और सूजन भी आ जाती है। दोस्तों एक होता है फोलिकुलाइटिस डिकैल्वेंस, इसके अंदर भी scarring alopecia हो जाता है। तो ये सारे के सारे जो alopecia होते हैं, ये जो scarring टाइप के होते हैं, ये सारे के सारे के अंदर हेयर फॉलिकल डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। permanent scar बन जाता है, permanent hair loss हो जाता है। इसका सबसे बढ़िया ट्रीटमेंट यही होता है कि हम इसको आगे बढ़ने से रोकें। जो follicle डैमेज हो गए हैं उन पे बाद में ट्रांसप्लांट किया जा सकता है, लेकिन सबसे पहला काम यही होता है कि आगे जो follicle डैमेज होते जा रहे हैं उनकी प्रोग्रेशन को रोके ताकि पेशेंट को आगे लॉस से बचाया जा सके।